हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? क्लास 11th history के chapter 6 the three orders में आपका स्वागत है। ये चैप्टर तीन ऑर्डर्स के बारे में है, तो पहले हमारे लिए ये जानना ज़रूरी है ये three orders क्या हैं। तो जनरली यूरोप में जो सोसाइटी रही है उन्होंने जो है, हाँ, अभी की तो नहीं, जो पुराना टाइम था मेडिवल एज, उन्होंने सोसाइटी को तीन हिस्से में डिवाइड किया था। ठीक है, क्लर्जी, nobility, ठीक है, एंड कॉमन। ठीक है, कॉमन में सारे लोग आ जाते थे। तो ये जो तीन क्लास है इन्हीं के लिए जो है three orders आते हैं। बाद में आकर के एक मिडिल क्लास आता है, बट फिलहाल क्योंकि हम मिडिल एज की बात कर रहे हैं तो वहाँ पर यही तीन सोसाइटी थी जिसके बारे में ये चैप्टर पढ़ेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि ये चौथा जो है क्लास कैसे आया था। ठीक है, आप इसको आप इंडियन कॉन्टेक्स्ट में देखें तो भारत में सोसाइटी को उन्होंने चार सेक्शन में डिवाइड किया था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। लेकिन यूरोप में तीन ही क्लास में डिवाइड किया हुआ है। तो आइए हम देखने की कोशिश करते हैं कि मिडिल एज में सोशल स्ट्रक्चर कैसा था और उसमें क्या कुछ चेंजेज आए। ठीक है, अब स्पेशली कहानी जो शुरू होती है वो होती है रोमन एम्पायर के एंड से। रोमन साम्राज्य, जिसका जो है आपने लास्ट चैप्टर में पढ़ा हुआ था कि रोमन साम्राज्य जो है किस तरह से ध्वस्त होता है। ध्वस्त होने के बाद कई छोटे-छोटे राज्य बन जाते हैं। बेसिकली रोम पर जर्मन साइड से कई बार अटैक्स हुए थे, जिसके कारण जो है जो पूरा यूरोप जो इकट्ठा था रोमन एम्पायर के कंट्रोल में, वो सारा कुछ डिस्टर्ब हो जाता है और कई सारे अलग-अलग राज्य बनते हैं, जिसमें इटली में था, फ्रांस में था, स्पेन में था, ये अलग-अलग सोसाइटीज़ थी। अब जो सोशल सिस्टम था वो दो चीज़ों पे फोकस कर रहा है। ठीक है, जो नए रूल्स एंड रेगुलेशन बने, कुछ तो रोमन ट्रेडिशन थे जो कि रोमन एम्पायर से उन्होंने कॉपी किया, और कुछ पुराने जर्मन कस्टम्स जो है एज it is follow होते रहे। तीसरा जो सोर्स था वो था क्रिश्चियनिटी का, जो क्रिश्चियन रिलीजन अब पूरे यूरोप में फैल चुका है, तो क्रिश्चियन धर्म ने भी जो है यूरोपियन सोसाइटी को काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट किया। तो ये सारी चीज़ें जो है आप मिल करके जो यूरोप का सोशल स्ट्रक्चर बनाती है, जिसके बारे में हमको पढ़ना है। ठीक है, आप three orders बता दिए ऑलरेडी, प्रिस्ट, ठीक है, जो प्रिस्टली क्लास है, क्लर्जी, सेकंड nobility और तीसरे पीजेंट्स। अभी तक इंडस्ट्रियल सोसाइटी अभी ग्रो नहीं की है, इसलिए पीजेंट्स। बाद में यही आगे चल करके दो पार्ट बन जाते हैं, लोअर क्लास और जो है मिडिल क्लास। ठीक है, ये जो थर्ड वाला जो है, ठीक, इन्हीं के बारे में हमको पढ़ना है। अ सोर्स ऑफ हमारे पास इंफॉर्मेशन क्या है? कोई भी चीज़ जब हम पढ़ते हैं खासकर हिस्ट्री के बारे में, तो पहला सवाल आता है कि इन्फॉर्मेशन हमको कहाँ कहाँ से मिलती है। ये आपका एक क्वेश्चन भी बनता है। ठीक है, तो कहाँ कहाँ से मिलती है? तो पहली चीज़ रिटर्न डॉक्यूमेंट्स बहुत ज़्यादा मिलने लगते हैं, क्योंकि फिफ्थ सेंचुरी की बात की कहानी फिफ्थ से लेकर के फिफ्टी सेंचुरी तक की, तो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन जो रिटर्न डॉक्यूमेंट्स है बहुत ज़्यादा मिलने लगते हैं। एडिशनली Details of land ownership, land के पेपर बनने लगे तो वो रिकॉर्ड मिलता है। Prices and legal cases, court में केसेस हो रहे हैं, ठीक है, प्राइस लिस्ट मिल रही है तो इससे भी हमको इन्फॉर्मेशन मिल रही है। इसी तरह से चर्च के पास बहुत सारे रिकॉर्ड्स थे कि बर्थ का, मैरिज का, चूँकि यूरोप में क्या था, हर चीज़ का डॉक्यूमेंटेशन ज़रूरी था। लोग जैसे हमारे यहाँ क्या होता है, मंदिर में गए शादी करवा लिया, लेकिन उसका कोई पेपर वर्क नहीं होता। बट चर्च जो है बाकायदा हर चीज़ का रिकॉर्ड रखता था, चाहे आपका जन्म हो रहा है, शादी हो रही है, डेथ हो रही है, तो ये रिकॉर्ड्स हमको आज भी मिल जाता है, जिससे कि हमको फैमिली स्ट्रक्चर के बारे में पता चलता है। इसी तरह से जो है क्या चर्च में बहुत सारे इंस्क्रिप्शन मिलते हैं, आप उनको जो डोनेशन दिए गए ट्रेड यूनियंस की ओर से, ठीक है। इसी तरह से बहुत सारे जो कविताएँ, स्टोरियाँ लिखी गई, तो वो सब भी हमारे पास इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन के तौर पे हमारे सामने आते हैं। तो इस तरह से क्योंकि रिटर्न वर्क बहुत ज़्यादा था, इसलिए हम उस दौर की सोशियो इकोनॉमिक कल्चरल कंडीशन को बहुत अच्छे से समझ पाते हैं। आप फ्यूडलिज्म पे काम करना किसने शुरू किया? जो मिडिल एज का जो सोसाइटी है, उसको बेसिक, उसको कर, उसका जो सबसे बढ़िया कैरेक्टराइजेशन है, उसके लिए जो टर्म यूज़ होता है दैट इज़ फ्यूडलिज्म, ठीक है, सामंतवाद इंडिया में। आप देखोगे सिस्टम दो तरह का होता है। एक होता है सेंट्रलाइज सिस्टम, जिसमें राजा के पास सुप्रीम पावर होती है और वो अपनी ज़रूरत के हिसाब से अपने देश को कई पार्ट में डिवाइड करता है और जो है उन पर बहुत ही स्ट्रांग कंट्रोल रखता है। जब मन किया जिस भी लॉर्ड को हटा दिया, जिसको रखा, मन किया इसको यहाँ ट्रांसफ़र कर दिया, इसको यहाँ ट्रांसफ़र कर दिया। तो ये एक पावरफुल सेंट्रलाइज सिस्टम था जो कि रोमन एम्पायर में था, या फिर उसके पैरेलल इंडिया में मौर्य मौर्यन एम्पायर था, या दूसरी जो है पावरफुल डायनेस्टी ऐसे ही करती हैं। उनके पास एडमिनिस्ट्रेटिव जो है डिवीजन तो होते हैं, लेकिन उस डिवीजन का मतलब नहीं होता जब चाहे तब राजा इनको ख़त्म कर सकता है, नए बना सकता है, या फिर लोगों को यहाँ से वहाँ ट्रांसफ़र कर सकता है, ठीक है। तो ऐसे केस में जो अब सामंत लोग होते हैं, जो ऑफिसर्स होते हैं, वो बहुत पावरफुल पोजीशन में नहीं होते हैं। लेकिन जब बात हम फ्यूडलिज्म की बात करते हैं तो फ्यूडलिज्म में जो आ, जो छोटे-छोटे जो ब्लॉक्स होते हैं राज्य के, ये ज़्यादा पावरफुल होते हैं। राजा अपनी मन मर्जी से इसको यहाँ और इसको यहाँ नहीं कर सकता है, ठीक है। उनको काफ़ी हद तक ऑटोनॉमी होती है कि वो अपने मन मर्जी से काम कर सकें, राजा उनके मामले में इंटरफेयर नहीं करता। तो मिडिल एज की सोसाइटी जो है वो एक फ्यूडल सोसाइटी थी, जो कि एक तरह से कह सकते हो डिसेंट्रलाइज सोसाइटी थी, जिस पे अभी आगे आकर के देखेंगे, ठीक है। आप इस पर काम किसने किया? तो बहुत सारे राइटर्स थे, जिसमें सबसे फेमस नाम है मार्क ब्लॉक का, ठीक है, जिन्होंने इस फ्यूडल सोसाइटी पर काफ़ी डीपली स्टडी किया और उनके स्ट्रक्चर्स पर, सोशल फेनोमेना पर काफ़ी सारा काम किया, ठीक है। इनकी बुक कौन सी है? मार्क ब्लॉक, बुक का नाम है फ्यूडल सोसाइटी। <clears throat> ठीक है, बुक का नाम क्या है? Feudal society. स्पेशली उन्होंने फ्रांस के रेफरेंस में काम किया था और 900 से 1300, नाइन सेंचुरी से लेकर थर्टीन सेंचुरी के फ्यूडल सोसाइटी पर उन्होंने बहुत अच्छी केस स्टडी की हुई है और जिसको हम जो है पढ़ने वाले हैं। खैर, एक छोटा सा रेफरेंस है, उनकी खुद की लाइफ बड़ी ट्रेजेडिक रही क्योंकि जो है आ, उस समय जो है सेकेंड वर्ल्ड वार का टाइम चल रहा था और जो है जब नाजीज ने ही जो है उनको मार डाला था। खैर, वो हमारा इशू नहीं है। इंट्रोडक्शन ऑफ फ्यूडलिज्म। फ्यूडलिज्म शब्द आया कहाँ से? पहली चीज़, जो फ्यूडलिज्म है वो एक जर्मन वर्ड है जिसका मतलब है पीस ऑफ लैंड। ठीक है, जर्मन वर्ड फ्यूड से निकला हुआ है, ठीक, जिसका मतलब है पीस ऑफ लैंड, ठीक, ऑफ लैंड। क्यों ये नाम पड़ा? तो बेसिकली फ्यूडलिज्म क्यों बना? क्योंकि आपने ये देखा था कि रोमन साम्राज्य जो है किसी ज़माने में पूरे यूरोप पे फैला था। ठीक है, ये पूरा इलाका जो है यूरोप में, सॉरी थोड़ा सा इसको और क्लोज कर दे रहा हूँ, पूरा ये इलाका जो है रोमन एम्पायर के कब्जे में था। फिर जो है कुछ जर्मन जो ट्राइब्स थी वो पावरफुल होती हैं, उन्होंने फ्रांस पे कब्जा किया, इटली पर अटैक करना शुरू किया, आसपास के इलाकों पर जो है कब्जा करके उस इलाके पर अपना रूल इस्टेब्लिश करना शुरू किया। अब था क्या कि जो भी ट्राइब्स अलग-अलग इलाकों पे कब्जा कर रहे थे, ठीक है, अब यहाँ पर जो आपको नाम जो है फ्रांस मिल रहा है, बेसिकली फ्रांस का पुराना नाम है गॉल। ठीक है, तो एक फ्रैंक सोसाइटी थी, जस्ट समझने के लिए अभी इस बारे में डिटेल में आगे देखें तो एक फ्रैंक ट्राइब थी जिसने इस गॉल पर कब्जा किया और इसका नाम रखा फ्रांस। ठीक है, फ्रैंक, उससे जो है फ्रेंच आया, उसी से नाम जो आया फ्रांस। ठीक है, अब था क्या, जो भी ट्राइब्स होते हैं उसके अंदर जो है कई कबीले होते हैं। ठीक है, तो जो फ्रैंक ट्राइब का जो लीडर था उसने क्या किया, इस पूरे इलाके को अलग-अलग कबीलों को दे दिया। कहा ठीक है, तुम इस कबीले पर रूल करो, एक को ये कबीला दिया, एक को ये इलाका दिया, एक को ये दिया, एक को ये दिया, एक को ये दिया। ठीक है, कि इतने इलाका जो है हम तुमको दे रहे हैं, शर्त ये है कि बदले में जब कभी भी हमें ज़रूरत पड़ेगी, बाहर से कोई लड़ाई होगी तो आप आकर के हमको हेल्प करोगे। ठीक है, बदले में हम आपको ज़मीन दे रहे हैं, इस ज़मीन पे तुम रूल करो, हमको जब लड़ाई होगी कुछ भी होगा तो आप हमको हेल्प करोगे, प्लस टाइम टू टाइम आप हमको टैक्स दोगे। ठीक है, एक और चीज़ थी यहाँ पर क्या है कि जो राजा बन रहा है उसके हाथ में सुप्रीम पावर नहीं है, वो ऐसा नहीं कर सकता इसको यहाँ से यहाँ डिस्प्लेस कर दे, इसको यहाँ से यहाँ डिस्प्लेस कर दे, या उसको अपने पोस्ट से हटा दे। एक्चुअल में जिसको जो ज़मीन मिल गई वो उस पूरे एरिया का मालिक बन गया और परमानेंट मालिक हो गया। एडिशनली अभी भी ज़मीन बहुत बड़ी थी तो इन्होंने क्या किया, अपनी ज़मीन को अपने अंदर कई लोगों में डिवाइड किया, फिर वो ज़मीन को फिर सब ब्रांचेज किया गया। तो इस तरह से ज़मीन का मल्टीपल टाइम डिवीजन हुआ और हर आदमी अपने आप में जो है उस एरिया का एक परमानेंट मालिक जैसा था। तो इस तरह से यही है फ्यूडल स्ट्रक्चर। अभी आगे जाएंगे तो इसको और डिटेल में अच्छे से देखने की कोशिश करेंगे।
ठीक है। तो फ्यूडल सोसाइटी न सिर्फ सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल हर तरह के स्ट्रक्चर को शो करती है, ठीक है। और इसी को हम आगे चल करके देखने की कोशिश करेंगे यह सिस्टम काम कैसे करता है, ठीक है। आइए देखते हैं कि यह सिस्टम के बारे में क्या सिस्टम। तो इकोनॉमिक सेंस में फ्यूडलिज्म ये एक एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन सिस्टम था, ठीक है। इसमें क्या होता था कि जो भी लॉर्ड्स होते थे वो किसानों को ज़मीन देते थे, ठीक है। अब जो लॉर्ड्स थे उनके पास चूँकि बड़ी बड़ी ज़मीनें होती थी, वो किसानों को ज़मीन दे दिए कि ठीक है ये ज़मीनें हम तुमको दे रहे हैं, इस ज़मीन पे तुमको खेती करनी है, ठीक है। खेती करके जो प्रोडक्शन होगा उसका कुछ हिस्सा आप हमको रिटर्न करेंगे, प्लस जब भी जो हमारे पर्सनल खेत हैं इस खेत पर आपको फ्री में काम करना है, ठीक। प्लस जो हमारी लड़ाई होगी, जब भी हम किसी दूसरी जगह लड़ने जाएंगे तो आपको हमको फ्री में लड़ाई भी लड़ने जाना है। तो इकोनॉमिक सेंस में क्या है कि एक जो है लॉर्ड है, लॉर्ड के पास बड़ी सी ज़मीन है, जिस ज़मीन को उसने कुछ लोगों में डिवाइड कर दिया, ठीक है, अब इस शर्त पे कि आप हमारे प्रति लॉयल रहेंगे, प्लस आप जो खेती करेंगे उसमें से कुछ प्रॉफिट हमको देंगे, ठीक, प्लस आप हमारे यहाँ फ्री में काम करेंगे, प्लस जब भी हम कहीं जो है वार के लिए जाएंगे तो आप हमारे साथ जो है लड़ने जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये एक इकोनॉमिक स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है। इसी तरह से अगर हम पॉलिटिकल सेटअप पे देखें तो पॉलिटिकल सेटअप में ये एक पूरी पूरी चेन बनती थी राजा से लेकर के नीचे तक। अभी राजा से लेकर के पीजेंट तक, उसको हम आगे चल करके देखेंगे। आ, इसकी शुरुआत कैसे होती है, तो कुछ लोग कहते हैं कि इसकी शुरुआत जो है रोमन एम्पायर के टाइम से ही चल रही थी, बट कुछ लोग मानते हैं कि यह जो है अब एक फ्रेंच किंग थे शार्लमेन, स्पेलिंग जो है चार्ल्स मैग्ने लिखते हैं बट पढ़ते शार्लमेन है, कि उसके टाइम तक आते हैं 742 से 814 तक उसने रूल किया था। बहुत ही पावरफुल और रेपुटेड नाम है, ठीक है। इनके टाइम आ करके ये जो है अच्छे से डेवलप होना शुरू हुआ और इलेवेंथ सेंचुरी तक आते आते फ्यूडलिज्म अपने पीक पर आ गया। थोड़ा सा फ्यूडलिज्म को अभी आगे देखेंगे, इसलिए अभी जो है परेशान होने की जरूरत नहीं है कि कैसे हुआ। अब फ्रांस में फ्यूडलिज्म कैसे शुरू हुआ, दो केस स्टडी है फ्रांस और इंग्लैंड की। अब तो फ्रांस का जो पुराना नाम है क्या है, that is gall, आपको पहले ही बताया हुआ है, ठीक है। बाद में जब है यहाँ पर एक जो है जर्मन ट्राइब फ्रैंक्स ने कब्जा किया और जो है इसको अपना नाम दिया फ्रांस, ठीक। Originally these were Germans but Gaul पर कब्जा करते हैं और अपना नाम दे देते हैं फ्रांस, ठीक। इसके बाद जो है जब इन्होंने कब्जा किया, बेसिकली क्रिश्चियन थे लोग, तो इन्होंने क्या किया जो है आप इस पूरे इलाके पर कब्जा करते हैं और पोप से इनको संरक्षण मिलता है, ठीक है। जो राज जो पोप था उसने जो है 800 में जो राजा शार्लमेन था उसको होली रोमन एम्परर की उपाधि दी। अब ये होली रोमन एम्परर की कहानी क्या है, बेसिकली रोमन साम्राज्य ख़त्म हो गया है, फिफ्थ सेंचुरी में ही ख़त्म हो गया था, फिफ्थ सेंचुरी के पहले, बहुत पहले ही ख़त्म हो गया था। लेकिन लोगों के दिमाग में रोमन एम्पायर की जो है छवि अभी भी थी, लोग जो है रोम को अभी भी बहुत रिस्पेक्ट की नज़र से देखते थे। तो ऐसे केस में जो शार्लमेन था उसके दिमाग में आया कि क्योंकि हमारा राज्य बहुत बड़ा हो चुका है तो हमको जो है रोमन किंग की उपाधि मिलनी चाहिए, ठीक है। तो उसने जो है पोप के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट किया। अब दिक्कत क्या थी कि आपको पता है कि रोमन एम्पायर जो है वो जो है यूरोप वाला ख़त्म हो चुका था और एशिया में ईस्टर्न रोमन एम्पायर जो है बन गया था, आप जिसको जो है बाइजेंटाइन एम्पायर कहा जा रहा था। तो डायरेक्टली ये खुद को रोमन एम्पायर तो नहीं कह सकते थे, तो ऐसे केस में पोप ने इसको एक नया नाम बना दिया कि यह होली रोमन एम्पायर है और इनका राज्य जो है होली रोमन एम्पायर है। अच्छा, पोप को फ़ायदा क्या था? ठीक है, पोप का डायरेक्ट फ़ायदा ये था कि जो शार्लमेन था उसने पोप को सिक्योरिटी की गारंटी दे दी कि कोई भी आपको परेशान नहीं करने जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये लोग भी क्रिश्चियन ही थे, तो उसने इनको सेफ्टी एंड सिक्योरिटी की गारंटी दे दी और पोप ने बदले में इसको होली रोमन एम्पायर की उपाधि दे दी। ईयर क्या है? 800। एक छोटी सी जो है शॉर्ट हिस्ट्री है फ्रांस की, ठीक है। क्लोविस ये फ्रेंच सोसाइटी का हेड, फ्रैंक जो ट्राइब था वो उनका हेड बनता है। कब? 481 है। 86 में क्लोविस और उनकी फ्रैंक सोसाइटी ने जो नॉर्दर्न गॉल फ्रांस के उत्तरी हिस्से पे कब्जा करना शुरू किया। 496 तक आते आते ये लोग क्रिश्चियन बन गए, ठीक है। 714 तक आते आते चार्ल्स मार्टेल ये जो है पैलेस का मेयर बनता है, ठीक। 751 तक आते आते मार्टेल, मार्टेल का जो बेटा है पेपिन, उसने जो है आसपास का पूरा इलाका कब्जा कर लिया और एक बड़ी डायनेस्टी बनाई और जो है अपना राज्य काफ़ी बड़ा कर लिया, ठीक। 768 में पेपिन का बेटा जो है शार्लमेन वो राजा बनता है और 800 में आते आते पोप ने जो पोप लियो थर्ड थे जिन्होंने शार्लमेन को होली रोमन एम्पायर की उपाधि बना दी। 840 तक आते आते नॉर्वे के जो वाइकिंग्स थे, बेसिकली ये डाकू ही थे जो कि लगातार राज्यों पे हमला कर रहे थे, उनके हमले शुरू होते। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। आ, सबसे ज़्यादा कॉमन चीज़, इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो शार्लमेन का एम्परर बनना है, ठीक है। तो शार्लमेन राजा बन जाता है और उसको होली रोमन एम्परर की उपाधि मिलती है और यहीं से कहानी जो है आगे बढ़ती है। three orders, सोसाइटी के तीन हिस्से। क्यों सोसाइटी का डिवीजन हुआ? तो एक Bishop थे एबेस हिल्डेगार्ड, ठीक है। आ, इनका इनका कहना ये था कि कि कौन सा जो चरवाहा ये सोचता है कि उसके सारे जानवर एक साथ रहें, मतलब अपने गाय, गधे, भेड़, बकरी सबको वो जो है एक साथ ही रख देता है। कहा ऐसा नहीं होता। हम करते क्या है, सबके लिए अलग अलग स्टेबल बनाते हैं, गाय के लिए अलग बनाएंगे, बकरी के लिए अलग बनाएंगे, भेड़ों के लिए अलग बनाएंगे, घोड़ों के लिए अलग बनाएंगे। कहा वैसे ही ह्यूमन सोसाइटी को भी जो है अलग अलग कैटेगरी में डिवाइड करना ज़रूरी है, अदरवाइज़ वो आपस में ही लड़ करके एक दूसरे को बर्बाद कर देंगे। इसीलिए जो है भगवान ने हम सब में इक्वालिटी नहीं बनाई है और सबको तीन अलग-अलग हिस्सों में होना चाहिए, ठीक है। अब वर्ड आ रहा है एबे। एबे वर्ड कहाँ से आया? तो बेसिकली यह एक इस्लामिक वर्ड है, सीरिया के डायरेक्ट टच में थे, वहीं से उन्होंने ये वर्ड टच किया। अब्बा, अब्बा का मतलब पिता, ठीक है। तो जो एबे है वो बेसिकली मोनेस्ट्री होता है, और जब हम एबेस कहते हैं तो एबेस का मतलब हो जाता है फादर, ठीक है। तो ये इनका स्टेटमेंट था कि सोसाइटी में डिवीज़न बहुत ज़रूरी है, तभी सोसाइटी अच्छे से चल पाती है। डिवीज़न में कौन-कौन थे? तीन बेसिक कैटेगरी थी, क्लर्जी, nobility and peasant. लगभग जो है हज़ार साल तक सोसाइटी इन्हीं तीन क्लास में डिवाइड रहती है, क्लर्जी, nobility और पीजेंट्स। आइए देखते हैं एक एक करके, ठीक है। यहाँ पर आपको फ्यूडलिज्म और बेहतर तरीके से आएगा। सेकेंड ऑर्डर nobility, सवाल यह फर्स्ट ऑर्डर कहाँ गया, ठीक है। फर्स्ट ऑर्डर को बाद में पढ़ेंगे। वजह क्या है कि किसी भी सिस्टम में जो पॉलिटिकल सिस्टम सबसे इंपॉर्टेंट होता है, जो राजा लोग होते हैं, जो गवर्निंग क्लास होता है, लेकिन जो मोस्ट ऑफ किताबें लिखी वो धार्मिक लोगों ने लिखी। तो ऐसे केस में जो रिलीजियस लोग थे उन्होंने खुद को हमेशा टॉप पे रखा। इंडिया में देखोगे जो सोसाइटी का डिवीजन है तो सबसे टॉप पे हम ब्राह्मण कहते हैं कि ब्राह्मण फिर क्षत्रिय आते हैं, मीन्स राजा का स्टेज जो है वो ब्राह्मण्स के बाद आता है। सिमिलरली ये दिमाग जो है यूरोपियंस ने भी लगाया, यूरोप के प्रिस्टली क्लास ने भी यही कहा कि प्रिस्ट फर्स्ट ऑर्डर है, सेकंड nobility है, मीन्स राजा हो गए, लैंडलॉर्ड्स हो गए, गवर्नर्स हो गए, ये सेकंड नंबर पे। लेकिन एक्चुअल में क्या है, जो असली पावर तो राजा लोगों के हाथ में ही थी, इसीलिए nobility को इसने सबसे नंबर वन पे रखा है, भले ही उनका लेवल सेकंड कहा गया था, ठीक है। तो ये पूरा सिस्टम जो है एक Vassalage system पे चलता था। Vassalage का सिंपल मीनिंग है दास। तो जो फ्रांस के राजा थे उन्होंने जो है क्या किया, जो ज़मीनें उन्होंने एक्वायर की उसको बिग लैंड लॉर्ड्स में डिवाइड किया। आपको ये पता है फ्रांस जब फ्रैंक ट्राइब ने फ्रांस पे कब्जा किया तो उन्होंने क्या किया, ज़मीन को अलग-अलग कबीलों में बांट दी, ठीक है, इस शर्त पे कि ये ज़मीन मैं आपको दे रहा हूँ, बदले में आप हमारे प्रति लॉयल रहोगे। अब नोबेल के पास भी बहुत बड़ी ज़मीन थी, तो उन्होंने अपनी ज़मीनों को नाइट्स में बांट दिया, ठीक है। ये पूरा इलाका किंग का, उसके बाद जो है अब लॉर्ड्स हो गए, लॉर्ड्स के बाद जो है नाइट्स हो गए, ठीक है। अब नाइट्स के पास भी सफिशिएंट ज़मीन हो गई, तो वो अपने अंदर अपने लोगों के बीच में इस ज़मीन को डिवाइड कर दिए और ये हो गए पीजेंट्स, ठीक है। तो इस तरह से एक सीरियल ऑर्डर बनता है जिसमें सबसे टॉप पर जो है किंग है, उसके बाद लॉर्ड्स हो गए, लॉर्ड्स के नीचे नाइट्स हो गए, नाइट्स के नीचे कॉमन लोग हो गए। अब ये ज़मीन जो दे रहे हैं तो उसमें एक म्यूचुअल प्रॉमिस हो रहा है। प्रॉमिस क्या था कि राजा जो है, जो भी सीनियर होता था, जो भी जो बड़ी अथॉरिटी होता था, वो गारंटी देता था कि हम आपको, आप लॉर्ड का मतलब होता है the person who provide bread, ठीक है। लॉर्ड का मतलब the person who provide bread, जो आपको रोजी रोटी देता है, आपको खाने की व्यवस्था करता है। तो क्योंकि जो लॉर्ड्स थे वो लोगों को ज़मीनें दे रहे थे, मीन सोर्स ऑफ इनकम दे रहे थे, ठीक है। एडिशनली वो आपको प्रोटेक्शन दे रहे थे कि बाहर से कोई अटैक होगा तो हम आपको संरक्षण करेंगे। बदले में ये उम्मीद की जाती थी कि आप हमारे प्रति लॉयल रहेंगे, ठीक है, और आप जब भी हमें ज़रूरत होगी तो आप हमकी हमारी हेल्प करेंगे। इसके लिए बाकायदा चर्च में जा कर के एक पूरा जो है रिचुअल होता था कि लोग जाते थे, बाइबल के सामने कसम खाते थे कि, कि ठीक है, आज से हम दोनों एक दूसरे के प्रति लॉयल हैं, हम आपकी रक्षा करेंगे, बदले में आप हमको टैक्स दोगे। और एक पेपर से जो है कभी बार कहीं पेपर दिया जाता, कभी मिट्टी का एक जो है पत्थर दे दिया जाता एक सिंबल के तौर पे कि आज से हम दोनों लोग जो है इस ज़मीन से जुड़ रहे हैं। जो नोबेल्स थे इनको बहुत सारे प्रिविलेज मिल गए थे। क्या-क्या चीज़ें थी? पहली चीज़, उनकी जो ज़मीनें हैं उस पर उनका एब्सोल्यूट राइट होता था कि राजा तक उनको उस जगह से डिस्प्लेस नहीं कर सकता था। उनके पास खुद की अपनी फ़ौज होती थी जो कि अपने किसानों से ही मिल करके बनाते थे। उनके पास खुद का कोर्ट ऑफ जस्टिस होता था, खुद वो सिक्के बना सकते थे, मीन्स गांव में जो भी झगड़ा होता था उसका जजमेंट वो खुद दे सकते थे। इसी तरह से वो अपने इलाके में जितने भी लोग रह रहे थे उनके वो जो है लॉर्ड थे, भगवान ही थे एक तरह से। देखो कितना मज़े की बात है कि ये जो क्रिश्चियन लोग इंडिया में आते हैं तो हमारे भगवानों को भी उन्होंने लॉर्ड कहा, मतलब जो इनके ज़मींदार थे, जो इनका एक मामूली सा जो क्या कहते राजा भी नहीं था, राजा से भी निचले लेवल का जो लोग थे, हमारे भगवानों को इन्होंने वो दर्जा दिया कि लॉर्ड राम, लॉर्ड कृष्णा। तो जानबूझ करके ये दिखाने की कोशिश थी कि हमारे भगवान जो है इनके यहाँ के जो ज़मींदार हैं उस लेवल के हैं। खैर क्या कर सकते हैं, वो यूरोपियंस थे, भारतीयों को नीचा दिखाना था तो उन्होंने किया ऐसा, ठीक है। उनके पास बहुत बड़ी-बड़ी ज़मीनें होती थी जिसमें उनके जो है, आ, घर होते थे, प्राइवेट फील्ड्स होते थे, पॉस्चर लैंड होते थे, जंगल होते थे, और जो उनके टेनेंट पीजेंट होते, याद रखिए यूरोप में जो है किसानों की परमानेंट ज़मीन नहीं होती थी, वो एक तरह के किराएदार थे। लॉर्ड उनको ज़मीनें देता था कि इस ज़मीन पर तुम खेती करो और हमारे अंडर रहो। उसका जो घर था लॉर्ड का, वो उसको मैनर कहते थे, और उसकी खुद की ज़मीन जो है दूसरे किसान लोग जो होते थे, जो उसके ज-, जो उसके इलाके पे के रह रहे हैं, उन लोगों को बोला जाता था कि तुम हमारे खेत पे काम करो, एडिशनली आपको फ्री में हमारे यहाँ जब भी युद्ध होगा तो आपको हमारे यहाँ साथ लड़ने चलना पड़ेगा, ठीक है। हाँ, थोड़ा सा जो है ये थोड़ा सा ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो गया, एक बार इसको जो है शॉर्ट में देखने और समझने की कोशिश करते हैं। सॉरी, Vassalage system में क्या है, तो बेसिकली एक चेन है कि राजा ने जो है नोबल्स को ज़मीन दी, नोबल्स ने नाइट्स को ज़मीन दी, नाइट्स ने पीजेंट को ज़मीन दी, तो पूरा पूरा चेन बनता है। ये एक पूरा डिसेंट्रलाइज सिस्टम है जिसमें किंग्स की आर्मी जो है वो लॉर्ड्स पे, पे जो है डिपेंड होती है और लॉर्ड्स जो है पीजेंट्स पे डिपेंड होते हैं। अगर स्क्रीन बहुत साफ नहीं आ रही हो तो आप जो है सेटिंग में जा करके ऊपर आपको वीडियो के साइड में जो थ्री डॉट्स दिखते हैं उस पर क्लिक कीजिए और उस पर जो है थ्री, जो क्वालिटी है टू फोर्टी या उससे अधिक कर लीजिए, पिक्चर ज़्यादा साफ आएगी। किंग्स जो है लैंड नोबेल्स को देता था, नोबेल्स लॉर्ड एक ही चीज़ हो गई, लॉर्ड्स ये ज़मीन जो है नाइट्स को देते थे, नाइट्स जो है किसानों को देते थे। एक तरह की म्यूचुअल प्रॉमिस होती थी जिसके तहत जो ज़मीन देने वाला है वो ये कहता था हम तुमको ज़मीन दे रहे हैं, बदले में आप हमको लॉयल, आप हमारे प्रति लॉयल रहोगे और जब कभी भी लड़ाई होगी या ज़रूरत पड़ेगी आप हमारी हेल्प करने आओगे। एक रिचुअल होता था जिसमें ये कहा जाता था कि सभी लोग जो है चर्च में जा कर के कसम खाते थे कि हम आपके प्रति निष्ठावान रहेंगे और जब कभी लड़ाई होगी या ज़रूरत पड़ेगी हम आपकी हेल्प करने चले आएंगे, ठीक है। और nobility को क्या-क्या प्रिविलेज मिले थे? उनकी ज़मीन पर उनका एब्सोल्यूट राइट है, ठीक है, उनके पास खुद की सेना है, फ्यूडल लेवी कहलाती थी, खुद का कोर्ट ऑफ जस्टिस होता था, ठीक है, खुद के सिक्के बना सकते थे, उसके इलाके में जो भी लोग रह रहे हैं वो सबके माई बाप हैं, उसके भगवान हैं एक तरह से, ठीक है। उन, उनकी जो बड़ी सी लैंड होती है उसमें बहुत सारे वर्कशॉप थे, पॉस्चर लैंड थे, फॉरेस्ट थे, आ, शराब बनाने की मशीनें होती थी। देखो यूरोप चूँकि बहुत ठंडा देश रहा है तो शराब उनके यहाँ बहुत कॉमन चीज़ मानी जाती थी। क्राफ्ट वर्कर्स थे और बहुत सारे लोग जो उनके यहाँ फ्री में काम करते थे, ठीक है। अब जो भी उनके यहाँ रहते थे उस इलाके में वो उनको उसके यहाँ फ्री में काम करना पड़ता था, प्लस युद्ध हुआ तो उसके लिए फ्री में लड़ने भी जाना पड़ता था। इवन की जो सर्फ थे, मीन्स जो स्लेव्स थे, वो उनके परमिशन के बिना शादी तक नहीं कर सकते थे। तो आपको टोटली उन जो है इन लॉर्ड्स पे डिपेंड रहना होता था, अपनी मन मर्जी से ये लोग कुछ भी नहीं कर सकते थे। एक बार फिर से जो है इनके स्ट्रक्चर्स को देखने की कोशिश करते हैं कैसे जो है ये सिस्टम काम कर रहा है। तो सबसे ऊपर जो है किंग हो गया। किंग्स ने जो लॉर्ड्स हैं उनको ज़मीन दिया जो कि जो है राजा के वेसल्स कहलाते थे, ठीक। जो लॉर्ड्स हैं ये इनके प्रति लॉयल्टी दिखा रहे हैं और उनको मिलिट्री की सहायता दे रहे हैं, और जो राजा है ये इनको ज़मीनें दे रहा है, ठीक है। सेम प्रोसेस पे नीचे आते हैं, जो लॉर्ड्स थे उन्होंने जो है नाइट्स को जो है ज़मीनें दी, ठीक है, इनको घर दिया और अनाज दिया, ठीक है, क्या हम आपकी हेल्प कर रहे हैं, आपको ज़मीनें दे रहे हैं और आपको जो ये चीज़ें मैनेज करनी है। ये बेसिकली वॉरियर क्लास थी, ठीक। इसके बाद जो ज़मीनें हैं आप नाइट्स की ओर से किसानों को मिलती थी, ठीक। जो नाइट्स हैं वो इन लोगों को प्रोटेक्शन देते थे कि ठीक है अगर इस इलाके पे कोई भी अटैक होता है तो हम आपकी हेल्प करने को तैयार हैं, ठीक। एडिशनली ये नाइट्स लोग जो है उनको अनाज उगा करके देते थे और ये कहते थे कि ठीक है हम आपके खाने पीने का मैनेजमेंट करते हैं, आप हमको सुरक्षा दीजिए। ये उनको रेंट दे रहे हैं और टैक्स दे रहे हैं। बदले में जो नाइट्स हैं ये इनको ज़मीनें दे रहे हैं, प्रोटेक्शन दे रहे हैं और बाकी सारी चीज़ें दे रहे हैं। यहाँ पर आपको अलग अलग काम दिख रहा है, खेती कर रहा है, खाना पका रहा है, सामान ढो रहा है, तो अलग अलग तरह के लोग जो है यहाँ पर काम कर रहे हैं। सॉरी, एक और इमेज देखने की कोशिश करते हैं, ठीक है। थोड़ी ये थोड़ा सा ज़्यादा साफ है। राजा है, राजा के नीचे लॉर्ड्स हो गया, ठीक। राजा ने इसको ज़मीनें दी, बदले में इन्होंने लॉयल्टी और मिलिट्री ऐड दिया। वैसल ने जो है फिर नाइट्स को ज़मीनें दी, प्रोटेक्शन दिया, फूड दिया, ठीक। सबसे नीचे यहाँ पर ही वही है, पीजेंट्स हैं। पीजेंट्स और सर्फ्स दो तरह के हो गए। एक इंडिपेंडेंट हो गए जिनकी, जिनको जो है फ्री होकर के ज़मीनें दी गई, रेंट पे ही दिया, लेकिन ये काफ़ी हद तक इंडिपेंडेंट थे और सर्फ्स टोटली स्लेव की कंडीशन में थे। ये रेंट दे रहे हैं, ठीक, प्रोडक्ट जो खाने पीने के सामान है वो दे रहे हैं, फ्री में काम कर रहे हैं, बदले में जो नाइट्स है ये इनको प्रोटेक्शन दे रहे हैं, ठीक है। ये पूरा इनका स्ट्रक्चर होता है। ज़रूरत लगे तो पीछे जा कर के स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा तो चीज़ें आसानी हो जाती थी। तो ये पूरा सिस्टम जो है एक तरह का म्यूचुअल जो है रिलेशन था कि एक और राजा इनको ज़मीनें देता था और बदले में ये लोग उसको जो है आप सपोर्ट देते थे, ठीक है। दो दो तरह से, एक political system, economic system. Economic system में जो है इसको मैनोरियलिज्म कहते हैं और जब पॉलिटिक्स में बात करते हैं तो फ्यूडलिज्म कहते हैं। बात एक ही है, ठीक। आगे चलते हैं वीडियो पे, ठीक है। हाँ ठीक है। मैनोरियल स्टेट, हर एक लॉर्ड के पास अपना मैनर हाउस होता था। लॉर्ड का जो इलाका था वो पूरा का पूरा मैनरियल कहलाता था। इसमें क्या-क्या चीज़ें थी, ठीक। इसमें जो है बहुत बड़े-बड़े जो है इलाके होते थे जिसमें कई गांव होते थे। अब हर गांव के भीतर जो है कहीं अगर छोटा गांव है तो एक दर्जन फैमिली, जो बड़े गांव होते थे उसमें पचास साठ फैमिली तक इसमें रहती थी और अपने ज़रूरत का लगभग सारा कुछ जो है वो उगा ही लेते थे। It means जो क्रॉप्स हैं वो बना लिया, अंदर ब्लैक स्मिथ, कारपेंटर ये सब होते थे जो कि जो लॉर्ड होता था उसके लिए टूल्स, वेपन्स ये सब बनाते थे। आप स्टोन मैसन थे जो कि उसके लिए बिल्डिंग्स बनाते थे। जो विमेंस होती थी जो उसके लिए जो कपड़े और दूसरी चीज़ें बनाती थी। वर्क बच्चे होते थे जो उसके लिए शराब की फैक्ट्री में काम करते थे। तो इस तरह से उनके पास बड़े-बड़े जंगल होते थे जहाँ से जो है, जहाँ वो हंटिंग करने जाते थे और लकड़ियाँ मिल जाती थी ज़रूरत के लिए। तो इस तरह से ऑलमोस्ट काफ़ी हद तक वो सेल्फ डिपेंडेंट होते थे। टोटली नहीं याद रखना, काफ़ी हद तक सेल्फ डिपेंडेंट होते थे। यहाँ पर एक इमेज दिख रही है एक लॉर्ड के जो है मैनर हाउस का। यहाँ उसका हाउस है, यहाँ एक चर्च है, यहाँ वो सेटलमेंट है जहाँ उसके लोग रह रहे हैं, कुछ वेस्ट लैंड है। आ, इसके बाद जो है कुछ इनके पास यहाँ पर जंगल आपको देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर खेती की ज़मीनें हैं, यहाँ पर इनके पास जो है पॉस्चर लैंड हो गए, ठीक। यहाँ पर कुछ और जंगल हो गए। तो इस तरह से देख सकते हैं कि जो है जो मैनर होते थे वो काफ़ी बड़े इलाके होते थे जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें होती थी। पॉन्ड हो गया, सड़कें हो गई, तो बहुत सारी चीज़ें होती थी और इस बड़े इलाके पर वो रूल करते थे। थर्टीथ सेंचुरी तक आते आते लॉर्ड्स के पास जो है आप पैसे बढ़ने लगे, एग्रीकल्चर थोड़ी सी इंप्रूव हो गई तो इसके कारण प्रोडक्शन बढ़ गया, तो इसके कारण लॉर्ड्स के हाथ में कुछ पैसा ज़्यादा आ गया, जिसके बाद उन्होंने बड़े-बड़े जो है किले बनाने शुरू हुए और इसमें नाइट्स रहना शुरू हुए। नाइट्स कौन थे? तो बेसिकली ये इनके सोल्जर्स थे जो इनके लिए लड़ते रहते थे।
आप ये जो है आप कह इस तरह से जो लॉर्ड्स हैं वो बहुत ज़्यादा पावरफुल हो गए, इस हद तक पावरफुल हो गए कि उन्होंने राजा तक को चैलेंज करना शुरू कर दिया। मैनर जो है कभी भी सेल्फ सफिशिएंट नहीं थे, हालाँकि ज़रूरत का जो है लगभग 80 टू 90% चीज़ें जो है वो खुद उगा लेते थे, बट वो सेल्फ सफिशिएंट नहीं। याद रखिए, इस पर भी एक क्वेश्चन बनता है कि आप मैनर जो है सेल्फ सफिशिएंट थे या नहीं थे, अपना व्यू लिखिए। तो टोटली वो सेल्फ सफिशिएंट नहीं थे। क्यों? क्योंकि उनको सॉल्ट चाहिए था, सीधी सी बात है कि बिना नमक के आप कुछ खा नहीं सकते, तो वो बाहर से इंपोर्ट होता था। एडिशनली आपको मिल स्टोन, अगर आप जो है आटा पीसना, सॉरी गेहूँ पीसना है या फिर जो है वाइन पीसनी थी, तो उसके लिए जो पत्थर चाहिए थे बाहर से आने थे, मेटल बाहर से इंपोर्ट होना था। इसी तरह से जो रिच जो, जो लॉर्ड्स थे उनको बहुत सारी लग्जीरियस आइटम चाहिए थी, वो भी बाहर से आती थी। महँगे महँगे फर्नीचर्स, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स, ऑर्नामेंट्स, ये सारी चीज़ें अलग-अलग जगहों से इंपोर्ट होती थी। इस तरह से मैनर जो है टोटली जो है आप सेल्फ सफिशिएंट नहीं थे, वो बाकी लोगों से कनेक्शन था, बट ये था कि सोसाइटी उतनी भी ज़्यादा दूसरे लोगों पर डिपेंड नहीं थी। अब आते हैं सेकंड क्लास नाइट्स। नाइट्स बहुत इंपॉर्टेंट रहे हैं। आप बेसिकली हमारे यहाँ इनको राजपूत आप कह सकते हो, राजपूतों की तरह ये रहे हैं। जैसे राजपूत की वीर गाथाएँ बहुत फेमस रही है, ऐसे ही यूरोप में नाइट्स की जो कविताएँ हैं, नाइट्स पर पोएम्स, ये बहुत फेमस रही हैं। नाइट्स बेसिकली थे कौन? और नाइन्थ सेंचुरी तक जो यूरोपियन लॉर्ड्स थे वो बेसिकली पीजेंट्स पर ही डिपेंड थे। होता क्या था कि ये लोग जो है पीजेंट्स को ही अपने सैनिक बना लेते थे कि साल भर आप खेती करो, जब लड़ाई होगी इन्हीं किसानों को पकड़ करके वो ले जाते थे और इन्हीं से जो है लड़ाई लड़वाते थे। बट धीरे-धीरे उनको समझ में आया कि ये लोग लड़ने के लिए फिट नहीं हैं। वजह क्या है, एक किसान की बॉडी एक अलग तरीके की होती है, उसको प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं मिलती, साल भर वो खेती कर रहा है, ग्यारह महीने खेती कर रहा है, बारहवें महीने कहो कि आप तलवार लेके लड़ने चलो तो वो अच्छे वॉरियर नहीं हो सकते हैं। ठीक है, तो ऐसे केस में लॉर्ड्स ने सोचना शुरू किया कि हमको एक प्रोफेशनल आर्मी चाहिए। ठीक है, और यही प्रोफेशनल आर्मी जो है ये नाइट्स के रूप में उभरते हैं। ठीक, ये लोग लॉर्ड्स ने इनको अपॉइंट किया था और इनको जो है ज़मीनें दी गई। लॉर्ड्स ने इनको ज़मीनें दे दी गई कि ये ज़मीन लो, और ये इस ज़मीन के लिए जो वर्ड आ रहा है फीफ, याद रखिए फीफ एक टर्म आ रहा है जो कि लॉर्ड्स जो है नाइट को ये ज़मीन देते थे। ठीक, फ्यूड जो वर्ड भी का मीनिंग भी है पीस ऑफ लैंड, और फीफ का वर्ड भी मीनिंग है पीस ऑफ लैंड। ये सब छोटे-छोटे टर्म है जो कि एक नंबर वाले क्वेश्चन में आ सकते हैं, तो याद रखिएगा। ठीक है, उसको एक बड़ी सी एक ज़मीन दे दी, कहा ये ज़मीन लो, इस ज़मीन में तुम अपने नौकर रखो, उनसे खेती करवाओ, जो प्रॉफिट होगा तुम्हारा, बदले में तुमको सिर्फ एक काम करना है कि जब भी लड़ाई होगी आप हमारे लिए लड़ोगे। ठीक है, फीफ जो है ये उनको इनहेरिटेड मिलता था कि लाइफ लॉन्ग के लिए दे दिया गया, आपके बाद आपके बच्चों के लिए।
और जो फीफ थी वो भी छोटी नहीं होती थी, हज़ार से दो हज़ार एकड़ तक ज़मीनें उसको मिल जाती थी, जिस पे एक बड़ा सा घर होता था, नाइट की फैमिली के लिए चर्चेज होते थे, उसके बाद जो है वाटर मिल, वाइन प्रेस, तो एक तरह से ये मिनी जो है लॉर्ड ही हो जाते थे अपने आप में, ठीक है। जो जो नाइट्स होते थे उसके अंडर किसान रहते थे और किसान लोग जो है खेती करके नाइट्स को देते थे, ठीक। नाइट्स को फिर जितने भी टैक्स आते थे तो नाइट जो है थोड़ा सा टैक्स का कुछ हिस्सा लॉर्ड्स को दे देता था, तो कुल मिलाकर के एक पूरा पूरा चेन बनता था। और ये अश्योर करता था कि जब भी लड़ाई होगी तो नाइट्स आपको लड़ने, आपके लिए लड़ने जाएँगे। एक और चीज़, जब खाली टाइम रहता था तो नाइट्स लोग करते क्या थे कि वो जो है अलग-अलग डमी बना करके, फेंसिंग बना करके, नकली किले बना करके लड़ाई की प्रैक्टिस करते थे, जैसे आज के दौर में मिलिट्री की एक्सरसाइज होती रहती है, तो काफ़ी कुछ यही था। कई बार जो एक नाइट था वो अलग-अलग लॉर्ड की सेवा कर सकता था, मीन्स एक लॉर्ड ने दूसरे लॉर्ड को के लिए भेज दिया कि ठीक है तुम जाओ, उस मेरे दोस्त है उसकी जाके हेल्प करो, लेकिन ओरिजिनल लॉयल्टी इसके असली मालिक के प्रति ही थी, ठीक। फ्रांस में बहुत सारी जो मिनिस्ट्रल यानी कि कविताएँ लिखी गई जो कि इन नाइट्स के बारे में, नाइट्स की वीरता के बारे में। क्यों? ये वो टाइम था जब लॉर्ड्स जो है हमेशा लड़ते भिड़ते रहते थे, एक दूसरे की ज़मीनें कब्जा करते रहते थे। तो ऐसे केस में बहुत ज़रूरी था कि उनके पास सैनिक रहें, और सैनिक ही ना रहें, ये हमारे प्रति लॉयल भी रहें। इस बात की संभावना थी चूंकि ये पावरफुल सोल्जर्स थे नाइट्स, तो ऐसे केस में लॉर्ड्स को इनसे डर भी लगता था। तो खूब सारी कविताएँ लिखी गई जिसमें नाइट्स के लॉयल्टी के बारे में काफ़ी कुछ जो है महानता दिखाई गई, और उनको ये कहा गया कि अगर आप हमारे प्रति लॉयल रहोगे तो देखो दुनिया आपको याद रखेगी। और जो है जहाँ कहीं बड़ी-बड़ी पार्टियाँ होती थी तो बाकायदा एक मिनिस्ट्रल गैलरी बनाई जाती थी छोटा सा, वहाँ पर बैठ करके सिंगर्स जो है इनकी वीरताओं के बारे में गीत गाते थे। एक छोटा सा जो है पोएम है जो फ्रेंच में लिखी गई थी कि अगर मेरे जो है लॉर्ड को मार डाला जाता है तो मुझे भी मार दीजिए, अगर उसको जो फांसी पे चढ़ा दिया जाता है तो मुझे भी उसके किनारे जो है फांसी पे चढ़ा दीजिए। कहा कि अगर उसको आग में जला दिया जाता है तो मुझे भी जला दीजिए, अगर उसको पानी में डुबा दिया जाता है तो मुझे भी जो है उसके साथ डुबा दिया जाए। मीन्स मेरा भाग्य जो है मेरे लॉर्ड के भाग्य के साथ जुड़ा हुआ है और हम जो है टोटली उसके साथ जुड़े हैं, तो जो किस्मत उसकी होगी हम उसके साथ होने को तैयार हैं। तो इस तरह की कविताएँ सुना सुना करके लॉर्ड्स को मोटिवेट किया जाता था कि आप जो है निष्ठावान रहिए, आप किसी भी हाल में लॉर्ड्स को धोखा मत दीजिए, ठीक है। सोच के देखो कितने दिमाग से ये लोग काम करते थे, क्योंकि सीधी सी बात है लॉर्ड के पास बहुत बड़ी ज़मीन हो गई तो वो खुद आलसी हो गए थे, तो उनको डर था कि हम तो लड़ नहीं सकते हैं, ऐसे केस में अगर ये लोग भी नहीं लड़ेंगे और उल्टा हम ही पे अटैक कर देंगे तो हमारी लाइफ का क्या होगा। तो इन्होंने जो है उनका ब्रेन वॉश करके इस तरह की कविताएँ सुना सुना करके उनको मोटिवेट करते थे कि आप हमारे लिए लड़ते रहिए। The first order clergy, clergy कौन है? तो बेसिकली ये प्रिस्ट क्लास है, जो चर्च के जो पादरी लोग थे ये बेसिकली वो हैं।
ठीक है, इनकी कंडीशन क्या है? तो चर्च के पास खुद की बड़ी बड़ी लैंड होती थी, तो जैसे बड़े बड़े लैंडलॉर्ड्स थे तो चर्च भी अपने आप में बड़ा सा लैंडलॉर्ड ही था अपने आप में, जिनके पास बहुत बड़ी ज़मीनें होती थी जो कि जो है राजाओं ने दी थी, और राजा इनको अलाउ करते थे कि आप टैक्स वसूल सकते हैं, ठीक है। और ये एक तरह से राजा के पैरेलल हो गए थे, चूँकि ज़मीनें इनके पास बहुत बड़ी थी। और इनका हेड कौन था? तो बेसिकली पोप था, जो कि रोम में रहता था। तो इस तरह से फ्रेंच सोसाइटी में दो हेड हो जाते थे, एक हो गया किंग जो कि पॉलिटिकल हेड हो गया, ठीक है, किंग, और एक रिलीजियस हेड हो जाता था, वो हो जाता था पोप, ठीक है। धर्म के मामले में पोप और जो है एडमिनिस्ट्रेशन के मामले में किंग। दोनों के पास बड़ी बड़ी ज़मीनें हैं और दोनों जो है अपने हिसाब से एडमिनिस्ट्रेशन कर रहे हैं। पोप कहाँ पे है? रोम में। तो आप इनके ऑफिसर्स में दो लोग थे, जैसे वहाँ पर जो है नाइट्स थे और लॉर्ड्स थे, इनके यहाँ जो है Bishop हैं और क्लैरिक्स हैं। Bishop बड़े गवर्नर्स हो गए चर्च के, जो कि बड़े बड़े स्टेट्स में हैं, ठीक है, और क्लैरिक्स जो छोटे छोटे चर्चेज हैं उनके मालिक हैं। ये दोनों लोग मिल करके जो है फर्स्ट ऑर्डर बनाते थे, जो कि चर्च को कंट्रोल करते थे। हर संडे को जब प्रेयर होती थी तो सारे गांव के लोग इकट्ठा होते थे और वहीं से जो है इन चर्चेज को पावर मिलती थी कि लोग जो है इनकी बात सुनते थे। एक और चीज़, हर कोई जो है प्रिस्ट नहीं बन सकता, हर किसी को अलाउ भी नहीं किया था। जैसे सर्फ को उन्होंने बैन कर दिया, वो स्लेव्स हैं, उनको अलाउड नहीं था। अगर आप फिजिकली चैलेंज्ड हैं, विकलांग हैं, तो आपको अलाउड नहीं था। विमेंस को मना कर दिया। आ, पुरुषों को जो है प्रिस्ट बनना अलाउ तो किया, लेकिन शर्त लगा दी कि आप शादी नहीं कर सकते थे, ठीक है। Bishop जो है एक तरह से रिलीजियस nobility थे, लॉर्ड ही थे, जिनके पास बहुत बड़ी बड़ी ज़मीनें होती थी और वो बड़े बड़े पैलेसेज में रहते थे, मतलब राजाओं की जो है उनकी लाइफस्टाइल होती थी, ठीक। एडिशनली जो चर्च था वो एक जो है टैक्स लेता था अपने आप में, जो है टाइथ बोलते थे, ठीक है, टाइथ जो कि टोटल क्रॉप प्रोडक्शन का दसवां हिस्सा जो है चर्च एज ए टैक्स वसूलता था। तो इस तरह से लॉर्ड्स की भी जो लाइफ है वो ज़बरदस्त हो जाती थी। कई अलग अलग तरीके से भी जो है वो पैसे कलेक्ट करते थे, कई जगह डोनेशन, चैरिटी, इन सब नाम पर भी जो है खूब सारा जो है वो पैसा वसूलते थे। इसी तरह से चर्च में आप शादी कराने गए, कोई और फंक्शन कराए, तो उस सबसे भी चर्च को बहुत ज़्यादा इनकम होती थी, ठीक है। चर्च जो है बहुत सारी जो है सेरेमनी कंडक्ट कराता था, ठीक है, जो कि फ्यूडल एलिट्स के लिए, कॉमन लोगों के लिए, और जो है जिससे उनको इनकम होती थी, ठीक है। एडिशनली जो लॉर्ड्स थे उन्होंने क्या किया, चर्च के बहुत सारे परंपराओं को कॉपी करना शुरू किया। वो दिखाना चाहते थे कि हम लोग भी जो है भगवान रिलीजियस लोगों की तरह ही पावरफुल हैं। उन्होंने ये इंश्योर किया कि कि जब भी हमारे सामने आएगा कोई बंदा जो है नीप घुटने पर झुक करके प्रे करेगा, अपने हाथों को सीने पर लगाएगा, सर झुका करके करेगा, तो कहीं ना कहीं जो नाइट्स थे उनकी लॉयल्टी दिखाने के लिए कहा कि जैसे नाइट्स अपने लॉर्ड के प्रति वैसे ही निष्ठा होनी चाहिए जैसे लोगों का भगवान के प्रति आस्था होती है, ठीक है। तो इस तरह से उन्होंने अपना सिस्टम बनाया।
और ये दिखाने की कोशिश की ये जो लॉर्ड हैं वो अपने आप में खुद को भगवान की तरह ही जो है शो करना शुरू किया कि हम आपके लिए माई बाप हैं, हम ही आपके लिए भगवान हैं और जो है हम ही सब कुछ हैं। Church के पैरेलल क्रिश्चियन लोगों में ही एक और परंपरा डेवलप होती है, that is monastery system. अब कुछ लोग ऐसे थे जिनको जो है पब्लिक लाइफ पसंद नहीं आ रही थी, ठीक, तो उन्होंने क्या किया, शहरों से बहुत दूर दूर दराज के इलाके में कुछ अलग जो है मॉनेस्ट्री बनानी शुरू की, जिनको कहा गया एबेज। एबेज क्या है? मॉनेस्ट्रीज, ठीक। कुछ फेमस मॉनेस्ट्री है सेंट बेनेडिक्ट जो कि इटली में है 529 में बने, और एक क्लूनी जो कि बरगंडी में बना 910 में, ठीक। मॉन्क्स जो है वो सोसाइटी से काफ़ी दूर रहते थे और बेसिकली प्रेयर, स्टडी और जो है अपना फार्मिंग या अपने जो है नॉर्मल कामों में लगे रहते थे, ठीक है। इनको जो है बाकी दुनिया से मतलब नहीं था, ये सोसाइटी से अलग रहते थे। यहाँ पर जो है मेन वेमेन दोनों रह सकते थे, बस शर्त ये थी कि दोनों के लिए अलग-अलग होगा, मतलब मेल के लिए अलग जो है मठ बनाए गए और फीमेल्स के लिए अलग मठ बनाए गए। जो मेल मॉन्क थे उनको मॉन्क्स बोलते थे, जो फीमेल थे वो nuns थे और उनको भी शादी करना अलाउ नहीं था। एक और नई कम्युनिटी ग्रो होती है जो कि घूम घूम करके जो है प्रे करना शुरू करती है। मतलब वो एक जगह फिक्स नहीं रह रहे थे, वो जगह जगह घूम घूम करके उन्होंने जो है वर्शिप करनी शुरू की। दे वर कॉल्ड फ्रायर्स, ठीक है। ये वो साधु लोग थे जिन्होंने कहा कि हम एक जगह मठ में नहीं रहेंगे, हम घूम घूम करके लोगों से मिल करके धर्म का प्रचार करेंगे। These were called friars, ठीक है। जो मोनेस्ट्रीज थे समय के साथ काफ़ी डेवलप होते गए। स्टार्टिंग में 10-20 लोग रहते थे, धीरे धीरे जब कई हज़ार लोग रहने लगे, बड़े-बड़े बिल्डिंग्स बनने लगे, उनके अपने स्कूल कॉलेज हॉस्पिटल बनने लगे और इस तरह से वो काफ़ी ज़्यादा ग्रो होते चले गए, ठीक है। उन्होंने बड़े-बड़े आर्ट्स को, म्यूजिक को काफ़ी ज़्यादा प्रमोट किया और क्रिश्चियनिटी का डेवलप करने में इन मोनेस्ट्रीज़ का बहुत बड़ा रोल रहा है, ठीक है। आज जो एक और छोटा सा रेफरेंस आ रहा है कि जो मोनेस्ट्री है ये वर्ड मोनोस से निकला है, ग्रीक वर्ड है मोनोस, जिसका मतलब होता है टू लिव अलोन, ठीक है। तो इस तरह से जो है यहाँ पर एक फेमस मोनेस्ट्री का जो है पिक्चर है जो कि सेंट माइकल्स बेनेडिक्ट है, जो कि इंग्लैंड में है, ठीक है। कई बार ये याद रखना कि पिक्चर्स से भी रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, एक पिक्चर दे देता है और आपसे पूछा जाता है ये किस मोनेस्ट्री का है, तो ये सेंट माइकल्स जो है बेनेडिक्ट का है, सॉरी माइकल बेनेडिक्टियन एबे है जो कि इंग्लैंड में है। जो भी मोनेस्ट्रीज होते थे उनके भीतर जो है कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन थे, चूँकि लोग बहुत ज़्यादा रहने लगे थे तो कुछ रूल्स बनाए गए। ऐसे ही जो बेनेडिक्टियन मोनेस्ट्री है उन्होंने तिहत्तर चैप्टर, तिहत्तर सेवेंटी थ्री जो है रूल्स बनाए। क्या क्या चीज़ें थी?
कि chapter 6 मतलब चैप्टर का मतलब रूल सी है, number 6, permission to speak should rarely be granted to monks. Monks को पब्लिक में आकर के जो है स्पीचेज नहीं देनी है। ह्यूमिलिटी मीन्स ओबीडियंस, कि अगर आपके अंदर विनम्रता है तो उसका मतलब है कि आप सारे रूल्स को फॉलो करोगे, ओबीडियंट बनोगे। नो मॉन्क शुड, किसी भी मॉन्क्स को अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी रखने का अलाउ नहीं होगा। का-, कोई भी मॉन्क जो है वो आइडल नहीं होगा, आलसी नहीं होगा, इसलिए जो भी फ्रायर्स और सिस्टर्स हैं ये हर काम जो है सभी को जो है, आ, मैनुअल लेबर करना पड़ेगा और जो है कुछ टाइम जो है धार्मिक किताबों को पढ़ने में लगाना पड़ेगा। इसी तरह से जो मॉनेस्ट्री है वो इस तरह से रखना पड़ेगा कि उसके अंदर वाटर हो, सारी चीज़ें होगी, वाटर होगी, मिल होगी, गार्डन होगी, वर्कशॉप होगी। क्योंकि जो है इनको बाहरी दुनिया से मतलब नहीं रखना था तो वो सारी चीज़ें जो इनकी ज़रूरत थी, जैसे खेत चाहिए थे, पानी चाहिए था, गार्डन, वर्कशॉप, जिससे कि इनका सारा काम खुद से ही चल जाए, तो वो सारी चीज़ें ये इनके खुद के मॉनेस्ट्री के भीतर होनी थी। ठीक है, इस तरह से फोर्टीन सेंचुरी तक आते आते कुछ लोगों ने इस मॉनेस्ट्री सिस्टम पर भी सवाल उठाने शुरू किए। अब जैसे इंग्लैंड में एक लॉन्गलैंड साहब हैं, उन्होंने जो है एक कविता लिखी, ठीक है, पियर्स प्लाउमैन। उसमें उन्होंने ये कहा कि जो ये मोनेस्ट्री के लोग हैं या फिर जो बड़े-बड़े जो Bishop लोग हैं, ये जो लग्जीरियस लाइफ जी रहे हैं, दूसरी ओर और ये दिखावा करते हैं कि हम बहुत बड़े संत हैं, हम बहुत महान आदमी, बहुत महान काम कर रहे हैं। दूसरी ओर जो एक कॉमन प्लाउमैन है वो जो है प्योर फेथ के साथ भगवान की पूजा कर रहा है। तो असल में जो सच्चा आदमी है वो बेसिकली ये सिंपल प्लाउमैन है, ना कि ये लग्जरी लाइफ जीने वाले ये मॉन्क्स लोग या साधु लोग। इसी तरह से एक विलियम चौसर हैं जिन्होंने एक बुक लिखी कैंटरबरी टेल्स, वहाँ पर भी उन्होंने मॉन्क्स, nuns और फ्रायर्स का मजाक उड़ाया। तो इस तरह से हमने ये देखा कि कुछ लोग जो है वो Church के सिस्टम का मजाक भी उड़ाना शुरू करने लगे थे। उनको लगने लगा था ये चीज़ बहुत सही नहीं है, ये लोग जो है सिर्फ मठ के नाम पर जो है ये कोई काम धंधा कर नहीं रहे, ये सिर्फ जो है जा कर के वहाँ मस्ती कर रहे हैं और लोगों के पैसे को एक्सप्लॉय मतलब गलत चीज़ों में वेस्ट कर रहे हैं। एक्चुअली Church में कुछ करप्शंस आ भी गए थे, कई बार ऐसे आरोप लगे कि उनको शादी नहीं करनी थी, बट उनके इलीगल रिलेशंस के न्यूज़ आते हैं। फिफ्टी सेंचुरी तक उन्होंने आकर के एक और बदमाशी शुरू कर दी। उन्होंने क्या कहा कि आप चाहें जो साल भर पाप कीजिए, Church में आइए, डोनेशन दीजिए और डोनेशन देने के बाद आपको सारे पापों से मुक्ति मिल जाएगी। तो ये भी एक तरह का फ्रॉडगिरी था कि आप मर्डर करके आइए, Church को पैसा दीजिए, सीधी सी बात है, जीसस तो पैसा लेंगे नहीं, ये सारे के सारे जो Church के पादरी लोग थे सारा पैसा खुद खा जाते थे। तो अब हालाँकि Church एंड सोसाइटी, हालाँकि यूरोप जो है क्रिश्चियन बन चुका है, लेकिन फिर भी पुरानी कुछ परंपराएँ चलती रही थी, जैसे कि ब्लैक मैजिक, फोक ट्रेडिशन, ये सब चीज़ें जो है चल ही रही थी। दो बड़े एग्जाम्पल हैं क्रिसमस और ईस्टर का, ठीक है। आ, क्राइस्ट के बर्थ को उन्होंने जो है पच्चीस दिसंबर को सेलिब्रेट करना शुरू किया।
जो क्रिसमस डे होता है, वो कहा कि मान लिया कि 25 दिसंबर को जीसस का जन्म हुआ था। बेसिकली यह एक old Rome pre Roman festival था, ठीक है, जिसको उन्होंने इसके साथ अटैच कर दिया। वो पहले से ही जो है एक फेस्टिवल मना रहे थे जिसको उन्होंने जीसस के बर्थ के साथ अटैच कर दिया। और ये क्योंकि सोलर कैलेंडर से जुड़ा हुआ था, तो सोलर कैलेंडर में आप देखोगे डेट कभी चेंज नहीं होती। यही वजह है कि जीसस की जो जन्म है वो हमेशा 25 दिसंबर को ही जो है क्रिसमस जो है सेलिब्रेट किया जाता है। लेकिन जो ईस्टर फेस्टिवल था ये भी एक पुराना ही फेस्टिवल था जिसको उन्होंने ईस्टर से जो है आप रिप्लेस किया। ईस्टर क्या है, तो माना यह जाता है कि जिस दिन जो है क्रिश्चियनिटी सॉरी जीसस को क्रूसीफाई करने के बाद ये जीसस फिर से जी उठे थे। बट क्योंकि ये लूनर मतलब चाँद वाले कैलेंडर के हिसाब से चल रहा था, इस कारण इसकी डेट हमेशा जो है मूव होती रही, ठीक है, इसकी डेट फिक्स नहीं है। आप देखोगे जितने हिंदू फेस्टिवल्स हैं उसकी भी डेट फिक्स नहीं है, वो डेट हमेशा जो है मूव होती रहती है, ठीक है। तो वजह क्या है, तो कुछ फेस्टिवल इन्होंने सोलर कैलेंडर से उठाए, कुछ जो है लूनर कैलेंडर से उठाए। इसी तरह से अब उन्होंने जो है कुछ डेट्स को हॉलीडे कहा। तो बेसिकली जो डेट्स बनाए, ये जो संडे था उसको हॉलीडे कहा, ये पवित्र दिन है, ठीक। पवित्र दिन का मतलब ये बनाया बेसिकली पूजा पाठ के लिए कि इस दिन आप आकर के पूजा पाठ करोगे। बाद में इसको हॉलीडे बना दिया गया, एक ऐसा दिन जो फ्री होता था जिस दिन आपको काम नहीं करना। चर्च ने क्या डिसाइड किया था कि इस दिन काम आपको इसलिए नहीं करना है कि आप जाइए पूजा पाठ कीजिए, लेकिन लोग इस दिन जो है गांव भाग जाते थे, घूमने फिरने और मस्ती करने में टाइम बिताते थे। इस कारण जो हॉलीडे का कॉन्सेप्ट है, होली यानी कि पवित्र दिन, उसको इन्होंने हॉलीडे बना दिया, मीन्स एंजॉयमेंट का दिन, ठीक है। आप पिलग्रिमेज, ये जो है उनकी लाइफ का एक इंपॉर्टेंट पार्ट था कि जो लोग हैं वो अलग-अलग जगहों पे, जैसे मुस्लिम लोग दरगाहों या हिंदू लोग जो है मंदिरों में जाते हैं, तो उनके यहाँ भी ये परंपरा थी, ठीक है, कि लोग जो है जो है अलग-अलग चर्चेज में घूमने जाते थे, तो ये चीज़ उनके यहाँ भी थी। यहाँ पर एक छोटी सी पोएम है विलियम चौसर की, कैंटरबरी टेल से, कि अप्रैल में जबकि उनके यहाँ स्वीट शावर जो है आने लगती है और मार्च की में ओस की बूंदें जब जड़ों को भिगाने लगती हैं, छोटी-छोटी चिड़िया जब चहकना शुरू करती हैं और जो है सबकी आंखों से नींद खत्म हो जाती है, nature pricks them and their hearts engage, लोगों के भीतर प्यार का मौसम पनपता है। तो आप हमारे यहाँ अप्रैल का मौसम जो बड़ा गंदा सा होता है, ठीक है, गर्मी आनी शुरू हो जाती है, बट उनके यहाँ मौसम जो है अप्रैल का थोड़ा सा जो सॉफ्ट होता है और बड़ा अच्छा सा मौसम, सुहावना मौसम होता है, ठीक है। ये यही कह रहे हैं कि अप्रैल में जबकि मौसम बहुत सुहावना हो जाता है कि न-, जो पक्षी चहचहाने लगते हैं, पेड़ों में ओस की बूंदों से जो है पेड़ों को नई ज़िंदगी मिलती है, अ, हर जगह जो है, अ, लोगों के में हार्ट में जो है प्यार की भावना पनपने लगती है। उस दौर में जो पाल्मर लोग हैं, जो, अ, तीर्थ यात्रा करने वाले लोग हैं, वो अलग-अलग दूर के देशों में जाते हैं और वहाँ जा कर के जो है, अ, मठों में जा कर के पूजा पाठ करने में लगते हैं। कहे क्या मतलब है, जिस दौर में नेचर अपने सबसे खूबसूरत रूप में हमसे मिलने आती है और हम उनको छोड़ करके भगवान की ओर जाते हैं, तो ये एक तरह का व्यंग रहा है।
ठीक है, थर्ड ऑर्डर ये हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन क्वेश्चन रहा होगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन कीजिएगा। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।